हलो, नमस्कार बच्चों, मैं डॉक्टर मुकेश अकनी होतरी, आज से हम BSC Part 1 के तीनों पेपरों में जो भी इंपोर्टेंट और टॉपिक हैं, उन्हें हम यहाँ पर डिसकस करेंगे, आज मैं सबसे पहले आप लोगों को पार्शल डिफ्रेंशेशन के बारे में किरे करूँ होगा, ठीक है, तो आज हम करेंगे पार्शल डिफ्रेंशेशन, जो आपका चैपटर है, यह कुछ आपका, जैसे आप लोगों ने 12th क्लास में डिफ्रेंशेशन किया था, कुछ ऐसा ही चैपटर है, ठीक है, बस यहाँ पर difference हता है कि हमारे पास 12 में हमने पड़ा था तो वहाँ पर independent variable हमारे पास केवल 1 था जब कि यहाँ पर independent variable more than 1 होते हैं माल लेते हैं कि मेरे पास कोई function z है ठीक है जिस जो x और y का एक function है यहाँ पर x और y आपके independent variable होंगे अगर हम यहाँ पर य को fix कर दें ठीक है और x के respect में इसका differentiation करें या फिर हम x को fix कर दें और y के respect में इसका derivative निका लें तो उस case में क्या होता है हमारे फास माल लेते हैं सबसे पहले हमने क्या किया यहां पे y को fix करते हुए x के respect में इसका differentiation किया तो यह value होती है क्या बन जाती है f of x plus del x, y minus f of x, y upon क्याएगा delta x यहां पे limit लगाएगे अपन delta x tends to 0, ठीक है इसे हम क्या बोलते हैं इसे हम denote कर सकते हैं del z upon del x तो यह आपका क्या बन जाएगा x के respect में इस function का partial derivative similarly अगर हम क्या करें यहां पर x को fix कर दें और फिर हम क्या करें y के respect में इसका differentiation करें यहां पर क्या आपका x क्या हो जाएगा आपका fixed हो जाएगा ठीक है x क्या हो जाएगा यहां पर आपका fixed हो जाएगा तब उस case में यह हो जाएगा आपका f of x, y plus del y minus f of x, y upon me del y और limit लग जाएगी हमारे पास यहां पर limit delta y tends to 0 ठीक है तो यह बहुत simple process है कोई ज़्यदा खास hard नहीं है जास हम लोगों नहीं पढ़ा हुआ है 12 में वैसे हमें यहां पर differentiation करना है के लिए रहे चलिए और देखते हैं देखो यहां पर चीज़ और है आपका जो del z upon me del x है ठीक है इसको आप चाहें तो इसको हम denote कर सकते हैं कैसे z x से और आपका जो del z upon me del y है इसको हम चाहें तो denote कर सकते हैं किसे del y से क्लिए रहे चलिए अब यहां पर एक काम करें अपन अगर हम इसी z का एक बार और कर दें del 2 z upon me del x square ठीक है तो इसका मतला हो जाएगा del upon me del x अंदर क्या आएगा del z upon me del square खिलिए रहे similarly अगर हम क्या करें यहां पर इसका del z upon del y का अगर हम यहां कर दें अगें y के respect में partial differentiation जहां पर x क्या रहेगा constant रहेगा तो उस case में del 2 z upon में जो जाएगा del y square क्यलिए रहे हैं चलिए आगे देखते हैं अपने इसके इंदर और अगर हम यहां पर क्या करें इसलिए del z upon जैसे मारे पास यह del z upon del y है इसका हम कर दें इसके respect में x के respect में तो हमें मिलेगा del 2 z upon del x del y या फिर हम करें del y का del z upon del y का del del z upon del x का del upon del y के respect में तब हमें सेम चीज़ मिलती है तो हमें जो मिलती है तो दोनों चीज़ सेम होती हैं आप इस z का x के respect में करने का y में करें या फिर del z upon del y का आप x के respect में करें तो हमेरे पास दोनों value सेम होती हैं क्योंकि सिर्फ सॉल करेंगे यहां से मिलेगा del 2 z upon del y del x और यह दोनों कहा रहती है मिशा सेम रहती है किलियर है तो यह सोटा सा process है अब हम देखो कुछ examples करते हैं जिससे हमें किलियर हो जाएगा कि किस प्रकार से हमें यहां पर questions देखने हैं चलिए तो जिसे की हम एक question लेते हैं जिसे आप पर किलियर होगा कि कैसे इस question को solve करना है देखो जिसे के मारे पास एक question दिया हुआ है माल लेते हैं यह question है आपका u is equals to x square 10 inverse y upon x minus y square 10 inverse x upon y ठीक है आपको क्या करना है यहां पर आपको del 2u upon del x del y प्रूव करना है कि यह होता है x square minus y square upon में x square upon y square यह हमें यहां पर क्या करना है इसे प्रूव करना है मैंने एक अच्छा question ले लिया है इससे आपको काफी हद तक निकालना आ जाएगा कि हमें किस परकार से इसको solve करना है कि लिए रहे तो देखो इसमें ज्यादा कुछ खास आपको tension learning जूरत नहीं है बहुत easy है सबसे पहले काम करें आप इस u का हम क्या करेंगे जो अब दिख रहे हैं यहां पर इस u का करेंगे पहले y के respect में फिर जो आएगा उसका कर देंगे x के respect में partial differentiation ठीके चलिए करते हैं तो मैंने क्या किया सबसे पहले del u upon del y किया तो देखो ज़रा del u upon del y करोगे आप तो क्या हैगा ज़रा देखें आप इसका जब करेंगे पहले इसका del upon del y तो y में जब करेंगे तो x का रहेगा constant रहेगा तो यह हो गया x square के लिए रहे constant रहेगा 10 inverse का करते हैं अगर आप तो क्या था 10 inverse का 1 upon 1 upon y upon x का हिल square into हम y के respect कर रहे है तो x का रहेगा constant रहेगा तो 1 upon x plus sign 2y को जगा 2y अच्छा यहाँ minus sign है तो minus आएगा 2y इसका करोगे आप अब जब आपने इसका कर दिया तो इसका आपका क्या रहा है एस्टिस जाएगा क्योंकि u into v से होगा यहाँ पर आपका आजएगा 10 inverse x upon y के लिए रहे फिर minus sign अब y स्कॉयर को आप hd छोड़ देते हैं हम करेंगे इसका तो इसका जाएगा 1 upon 1 plus x upon y का whole square और साथ में जब इसका करोगे x constant 1 upon y का करेंगे जितना आएगा minus का x upon y स्कॉयर के लिए रहे तो simple process जोई formula वह लगेंगे जो हम लोगों ने 12 में लगा रखें अलग से कोई formula काम नहीं आ रहे दर अब चरह अथरा इसको simplify करते हैं अपन एक काम करते हैं इस calcium देते हैं यहाँ पर आ जाएगा आपका x square जाएगा यह आपका उपर चला जाएगा x4 बन जाएगा उससे cancel out कर देंगे इसको अपन तो form क्या बन जाएगा यह x cube upon x square plus y square minus 2y यहाँ रहे गया 10 inverse x upon y minus sign अब दोको minus यहाँ भी आ रहा है minus यहाँ भी आ रहा है तो plus हो जाएगा यह plus sign क्या आएगा देखो आप y square से यह y square cancel out हो जाएगा यह y square LCM आएगा और y square उपर चला जाएगा तो यह अपना जाएगा y square x बचेगा उपर upon में x square plus y square यह हमने इसको कर दिया simplify के लिए ने तो यह हमारा first part हो गया इसको थोड़ा सा कर हम हो solve कर लें तो देखो आप यहां पर इन दोनों में common आ रहा है तो आपने कहा कि LCM ले लिए उपर से common निकाल दिया तो उपर से x common आ गया क्या रहे गया x square plus y square upon में क्या आ गया x square plus y square minus का क्या रहा 2y और यहां आ गया 10 inverse x upon y क्लिए रहे आप देखो इसको थोड़ा सा अगर आप कट सकते हो काट लेंगे अपन यहां से आपका यह cancel out हो जाएगा तो हमारे पास क्या बचेगा जाएगा x minus 2y और यह जाएगा 10 inverse x upon y तो यह हमार जो value आई यह value किसके बराबर आ गई यह आ गई del u upon del y ठीक है अब क्या करना है आपको यहाँ पर इसी का again तो कि हमें यहाँ पर क्या निकालना था आप देखो कि यहाँ पर हमें यहाँ पर निकालना है del 2u upon del x del y अब हम क्या करेंगे इस one का करेंगे किस के respect में x के respect में करेंगे तो देखो is equals to क्या हैगा value ज़रा देखो करो आप इसका x में करेंगे तो x का तो क्या है constant sorry x का तो 1 हो जाएगा minus का 2y constant है करेंगे 10 inverse का 1 upon 1 plus x upon y का whole square into अब हमें अंद्र करना है तो यहां का जब करोगे आप differentiation partial तो x तो y तो constant है तो x का वन हो जाएगा upon में जाएगा y कितना होगा करो simplify इसको आप y से y कर जाएगा यहां पर तो 1 minus का यह उपर चला जाएगा यहां पर तो y square upon में x square plus y square के लिए थोड़ा से इसको आप simplify कर लेते हैं अपने एक बार lc में लेते हैं और solve कर लेते हैं अच्छा यह 2 भी है यहां पर यह 2 भी आएगा solve करोगे आप तो x square plus y square minus का 2 y square upon में x square plus y square हो गया करो simplify थोड़ा सा कितना हो गया यहां पर यह x square minus y square upon x square plus y square और हमें यही तो लाना था देखो आप ज़रा हमें यह लाना था x square minus y square upon x square plus y square तो same चीज हमने हैं यहां पर यह लिए आए हैं के लिए रहें देखो बहुत simple question था चलिए एक question हम और देखते हैं थोड़ा सा और practice होगे मारे इसके अंदर अच्छा सा question ले लेते हैं जो एक्जाम में आयवा भी है और आ सकता है चलिए तो next हमारा जो question है आपको जिसे दिया हुआ है देखो suppose करो आपको जिसे दिया हुआ है कि जो u है if u is equal to e raise to power x y z यह given है के लिए रहे है आपको जिसे दिया हुआ है हमें प्रूफ करना है तो प्रूफ जिन कालना है डेल 2 u upon डेल x डेल y डेल z और यहाँ पर करना है आपको यह equal करना है आपको 1 प्लस 3 x y z प्लस x square y square z square और e raise to power में चाहिए हमें यहाँ पर x y z करना है हम यह प्रूफ करना यहाँ चलिए इस को दो प्रूफ करने के लिए अब देख रहे हों कि इस यू का हमें क्या करना होगा एक बार on express right 2 जैड के respect में करना होगा इसका डिफरेंशियर करना होगा और उसके बाद पिर himself यह आएगा चलिए कर्ते ए़ इस्टाट तो del u upon del z ठीक है ज़रा करोगा जब z के respect में तो x और y क्या होंगे constant होंगे तो ज़िए एगा x और y constant है तो आगया जाएंगे e raise to power में x y z के लिए समझे वाइबा देखो जब हम z में करते हैं तो क्या होता है यह जो x y होते हैं constant होते है और हम जानते हैं की e raise to power x में क्या होता है आपका a आया जाता है तो x y constant है तो यह आगया जाएंगे अब हम क्या करेंगे इस पूरे का करेंगे किसके respect में करेंगी अब हम करेंगे इसका y के respect में ठीक है आपने क्या किया अब इसका del 2 u upon del y नहां भी है जो X है यह तरीका constant है इस constant को उन्हों क्या करेंगे वहां कर लेंगे तो मैंने X को भार ले लिया और फिर इसका से क्या U into V से तो देखो Y को छोड़ा सबसे पहले इसका किया मैंने Y के respect में तो X और Z constant है तो X Z आ गया जाएगा e raised to power XYZ plus sign फिर मैंने e raised to power X Y Z को है जिती छोड़ दिया Y का किया कितना हो गया वन हो गया कि लिए इसको मैंने close कर दिया कि इसको थोड़ा सा और कपन simplify कर लेते हैं आप देख रहे हो इसमें जो common आ रहा है इसको common निकाल लो ठीक है तो यहां से मैंने क्या किया common कितना आ रहा है आपका e raised to power X Y Z common आ रहा है इसको आप चाहो तो बहार निकाल सकते हैं यह मेरे पास हो गया यह raised to power X Y Z बहार हो गया डॉट X बहार है यहां रहे गया X Y Z और प्लस वन क्लिए रहे अब हम क्या करेंगे इस पूर्य का यह तो महरे पास आ गया देल 2 U upon डेल Y डेल Z अब हम करेंगे इसका किसके रिस्पेक्ट में आगें करेंगे X के रिस्पेक्ट में तो हमें डेल 3 कह लिए तो हम इसका करेंगे तो देखो X यहां भी आ रहा है यहां भी और इसके अंदर भी है तीनों में ही है तो हम इसका करेंगे देखो हमसा से पहले क्या किया X Y Z को छोड़ दिया X को छोड़ दिया इसका करेंगे जब हम X का रिस्पेक्ट में तो X का 1 हो जाएगा Y Z constant में है यहां हैगा Y Z प्लस साइन हमने गया किया E रिस्टी पावर X Y Z को छोड़ दिया X का किया 1 और यहां पर आपका X Y Z प्लस 1 एज़ दिश रह गया फिर प्लस साइन फिर हमने इसका किया तो इसका जब करोगे X के रिस्पेक्ट में तो Y Z constant है अगया जाएगा E रिस्टी पावर X Y Z dot X आपका जिटिज रहेगा और साथ में X Y Z प्लस 1 यह भी जिटिज रहेगा ठीक है अब कुछ नहीं करना बहुत सिंपल इसको सिंप्लिफाई करना है और आंसर मार आ जाएगा तो आपने क्या क्या है इन सम्मेस आप देख रहे हो यह रिस्टी पावर X Y Z common आ रहा है common ले हो गया अंदर ले जाओ तो X Y Z हो गया है तो यहां से मंदर आ गया यहां बचेगा मेरे पास X Y Z प्लस वन यह हो गया चलिए थोड़ा स्को और सिर्फ़ए करते हैं आपन तो ए रिस्ट्य पावर एक्स वाई जैड आपका बाहरी है यह आपको जाएगा एक्स वाई जैड प्लस एक्स वाई जैड प्लस वन इसको आप अंदर ले जाओगे एक्स स्क्वाईर वाई स्क्वाई और जैड जैड छीक है आप साथ प्लस में कितना आएगा एक्स वाई जैड ठीक है अब तो थोड़ा सा अपस्षी करलो सिंप्लिफाई तो देखो क्या आ रहा है x y z is equal to एक तो आएगा आपको x square plus y x square into y square into z square plus 3 x y z और साथ पर कितना रहा है plus का 1 तो यह हमारे पास prove हो गया जो मैं prove करना था देखो हम इरी prove करना था हमें लाया था 1 plus 3 x y z plus x square y square z square plus 3 x y z plus 1 तो इस प्रकार से मारे पास यहाँ पर यह prove हो गया क्लिए रहे बच्चों बताओ आपको समया आया चलिए तो हम इसकी और examples और important questions होंगे आपकी chapters related वह मैं आपको आगे जितार होंगा और आप इसको आज देखे रिवाइस करें एक बार और कोई problem आज तो बताएं thank you झाम जेँ आपको में अन्दों प्लेवा जो जयाएं